Good evening commandos, कैसे हैं आप सभी लोग? तो कल आप लोगों ने बहुत बढ़िया परफॉर्म किया। मैं देख रहा था कि आपने कल क्वेश्चन उतने कठिन नहीं थे हालांकि, क्योंकि डाइजेशन में क्वेश्चन जो है वो जनरली सिंपल टाइप ही क्वेश्चन आते हैं, पर आपने अच्छा किया उसमें। कई बच्चों ने 50 आउट ऑफ 50 भी सही किए। चलिए आज फिर देखते हैं। आज थोड़ा सा क्वेश्चन का डिफिकल्टी लेवल हायर साइड रहेगा, क्योंकि Breathing and Exchange of Gases में कुछ डेटा भी दिमाग में रखना पड़ता है हमको, ठीक है। मैं, अ, जो है लेक्चर की शुरुआत में आपसे एक दो लाइनें बोलूंगा, आपसे दो लाइनें बोलूंगा जिसको दिल में रखना, ठीक है। ना जीत में ना हार में, ना जीत में ना हार में, मेरा यकीन है सिर्फ प्रहार में। ना जीत में ना हार में, मेरा यकीन है सिर्फ प्रहार में। मतलब एक सच्चा कमांडो ये कभी नहीं सोचता है कि वो जीतेगा या हारेगा, वो सिर्फ अपना कर्म करता है कि मुझे पढ़ना है, मुझे आज कुछ सीखना है, मुझे आगे बढ़ना है। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि क्या होता है कि जब हम परिणाम से अपनी पढ़ाई को जोड़ लेते हैं ना, तो हम कई बार निराश हो जाते हैं। हमें लगता है दूसरा इतना आगे, हम तो पीछे रह गए, अब कैसे होगा अभी। और फिर एक गाना हम जो गाते हैं अक्सर, बैकलॉग बैकलॉग बैकलॉग, के तो वो गाना भी हम गाते रहते हैं साथ साथ में के। तो भैया ऐसा है कि मैं यही बोलूंगा आपसे कि आज का दिन क्या सीखे हम, ये इंपॉर्टेंट है कि आज के दिन हम क्या सीखे, ये इंपॉर्टेंट है आपको। और मैं फिर कह दूं आपसे कि इस समय सेल्फ स्टडी सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और आपको अपने समय का बेस्ट पॉसिबल यूज करना है, ठीक है ना, क्लियर। तो शुरू करते हैं हम, चलिए फिर से एक नए जोश के साथ, पूरे होश के साथ, और जीतने की, मैंने कहा ना, एक बार जब मैदान में उतर गए हैं तो फिर ना जीत का ना हार का, मेरा यकीन है सिर्फ प्रहार में। ना जीत में ना हार में, मेरा यकीन है प्रहार में। ठीक है। और मैंने एक बात पहले कही थी, मैं और मेरी तन्हाई और दिन गुजार दिए तुमने, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ाई करो, है ना, निकाल, एग्जाम में निकलना है, बड़ा वाला प्राइज चाहिए कि नहीं चाहिए, ठीक है। मतलब हमने बोला है मतलब होगा, समझ गए ना, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 1 हम शुरू करते थे आपको के। तो क्वेश्चन नंबर 1 आपके सामने स्क्रीन पर है, टिनिंग टिनिंग। तो क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर कीजिए, चलिए, ठीक है, है ना। मतलब देखो सही उत्तर करना, गलत उत्तर करने वालों को पता है डांट पड़ेगी, है ना। Which has the smallest diameter, किसका डायमीटर सबसे कम होता है? प्लीज छोटे छोटे बेसिक क्वेश्चन सही होना चाहिए ये, ठीक है। किसका डायमीटर सबसे कम होता है? स्मॉलेस्ट डायमीटर किसका होता है? Right primary bronchus, left primary bronchus, trachea या रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल्स। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, एकदम सिंपल क्वेश्चन है। यदि इस क्वेश्चन में हम जाएंगे तो क्या देख रहे हैं बेटा, देखो बेटा कुछ स्ट्रक्चर दिमाग में रखिए इसमें। अरे अब ये हम ये रेस्पिरेटरी ट्री देख रहे हैं, ट्रेकिया, ठीक है, ट्रेकिया के बाद कहां बढ़ गया ये? लेफ्ट और राइट ब्रोंकस में बढ़ गया, लेफ्ट और राइट ब्रोंकस में बढ़ गया। कि उसके बाद क्या हुआ बेटा, जो left main bronchus, right main bronchus, फिर ये सेकेंडरी ब्रोंकाई, टर्शरी ब्रोंकाई में बढ़ता है, then उसके बाद बनता है ये ब्रोंकियोल्स। तो सबसे कम डायमीटर किसका होगा? सबसे कम डायमीटर होगा ब्रोंकियोल्स का, सबसे कम डायमीटर होगा, ठीक है ना। ये लैरिंग्स है और लैरिंग्स के बाद क्या होता है बेटा, ट्रेकिया की शुरुआत होती है, क्लियर। और ट्रेकिया में आपको सी शेप के कार्टिलेजिनस जो है आपको कार्टिलेज रिंग देखने मिलती है आपको, जो सी शेप की होती है। छोटी छोटी जानकारी याद रखना है आपको। तो पहले क्वेश्चन का आंसर आपने बिल्कुल सही दिया, सिंपल सा क्वेश्चन था कि रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल्स का डायमीटर इन चारों में सबसे कम होगा। क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने स्क्रीन पर है, match column one with column second and select the correct option. के फर्स्ट से कॉलम फर्स्ट को कॉलम सेकंड से मैच कीजिए, सही उत्तर को चुनिए। जल्दी जल्दी करना है क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन लगाना है, टाइम कम लगाना है क्योंकि टाइम बहुत कीमती है भाई, है ना, समझ गए? जल्दी जल्दी लगाओ फटाफट, कि ना आंसर आना चाहिए जल्दी जल्दी। अरे व्हाट से लैरिंग्स है तो वॉइस बॉक्स हो गया, तो ए का तीन, ए का तीन, मतलब ये वाला कैंसिल के। ट्रेकिया क्या है? ट्रेकिया है विंड पाइप, ठीक है, बी का फोर, बी का फोर है, ठीक है, तो आंसर इन दो में से आएगा। सी एल्वियोलाई क्या हो गया? एयर सेक होते हैं एल्वियोलाई, तो सी का क्या हो गया? टू हो गया, सी का टू हो गया। डी एपिग्लॉटिस क्या होता है? Epiglottis the lid of the larynx, larynx के ऊपर लिड होती है ना, ताकि अंदर जो है वो ग्लॉटिस से अंदर जो है वो ट्रेकिया के अंदर फूड ना चलाए, तो आंसर हो गया, आ गया इसका ए इज दी आंसर, ठीक है ना, ए इज दी आंसर. मतलब इस क्वेश्चन ने चारों मैच करवा ही लिए इसने, इस क्वेश्चन ने चारों हमसे मैच करवा ही लिए, ठीक है ना, क्लियर। ये जो कॉमन पैसेज है ये क्या है? Pharynx, this is the pharynx, clear, ठीक है, याद रखना है ना। चलिए फिर क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने स्क्रीन पे है, फटाफट आंसर दिए। The alveolar epithelium in the lungs is, lungs की एल्वुलर एपिथेलियम, ये क्वेश्चन बता रहा हूं 2021 नीट मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन आएगा, किसी को बोलना नहीं आएगा, ठीक है ना। The alveolar epithelium in the lungs is क्या होती है बताओ? ये ये होती है सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम, ठीक है ना, मतलब इसमें कॉलमनर नहीं होती है, सीलेटेड नहीं होती है, सीलेटेड नहीं होती है। आंसर आ गया इसका non ciliated simple squamous epithelium, क्योंकि यहां पर एयर एक्सचेंज होता है, ठीक है ना।
क्लियर? तो आंसर क्या आया बेटा इसका? आंसर इसका आया जो है, देखो ना, देखो ध्यान से ना, ये देख रहे हैं कि एक, अ, जो, जब भी कभी एयर एक्सचेंज होता है ना बेटा, तो एक तो क्या हो गया, एक तो हो गई ये जो, जो है ना इपिथेलियम बेस, इपिथेलियम जो, जो इपिथेलियम होती है, वो इपिथेलियम क्या होती है बेटा, वो होती है सिंपल स्क्वामस इपिथेलियम होती है, ठीक है। फिर ये क्या होता है, ये बेसमेंट सबस्ट्रेट होता है, और ये क्या होती है, इसकी एंडोथेलियम होती है। ये तीन लेयर से गुजरती है एयर, है ना, ठीक है। एंडोथेलियम कैपिलरी की लेयर होती है। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर फोर फटाफट आंसर करना है। During inspiration the volume of thoracic cavity increases because of, के इंस्पिरेशन के दौरान थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम बढ़ जाता है क्योंकि कौन कॉन्ट्रैक्ट करता है, कौन कॉन्ट्रैक्ट करता है, वॉल्यूम कैसे बढ़ता है, ठीक है। ध्यान से ऑप्शन पढ़कर सही उत्तर दीजिए प्लीज, ठीक है। मेरा बड़ा मन है कि मैं आपकी इवनिंग में लाइव क्लास लूं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, इवनिंग में मेरा मेडिकल कंसल्टेशन होता है, ठीक है, ऑनलाइन, इसलिए मैं लाइव क्लास नहीं ले पाता आपकी इवनिंग में, और दिन में शेड्यूल ऑलरेडी टाइट होता है सब बच्चों का आपका, के इसलिए मैं दिन में क्लास लेता नहीं हूं। खैर एक आध दिन लूंगा आपकी क्लास लाइव में। During inspiration the volume of thoracic cavity increases because of, uh, inspiration के दौरान। तो सिंपल सी बात है बेटा, वॉल्यूम, हमारे जो लंग्स होते हैं ये वैक्यूम पंप के समान काम करते हैं। हाँ, जब ये बॉयल्स लॉ को फॉलो करते हैं, जब वॉल्यूम बढ़ता है तो एयर का प्रेशर ड्रॉप हो जाता है, क्या जब वॉल्यूम कम होता है तो एयर का प्रेशर बढ़ जाता है। तो हमारे लंग्स वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए क्या होता है कि जो डायफ्राम, नॉर्मली डायफ्राम होता है dome shape, normally diaphragm dome shape का होता है, ये कॉन्ट्रैक्ट करता है और ये फ्लैट आता है, तो डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करता है, बिल्कुल सही बात है, तो रिलैक्स वाले ऑप्शन तो कैंसिल हो गए, ठीक है। फिर जो एक एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल होती है वे ऊपर की ओर खींचती है, वो क्या करती है, वो ऊपर की ओर वो कॉन्ट्रैक्ट करती है और ऊपर की ओर खींचती है इसको के। तो मैंने कहा एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल वो भी जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करती है। आंसर आ गया इसका A, A is the answer. देखिए ध्यान से, ठीक है। थोरेसिक कैविटी एक्सपांड करती है, एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है, डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करता है। डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट किया, एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल कॉन्ट्रैक्ट की, और इससे थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम बढ़ जाता है। वॉल्यूम बढ़ता है तो बॉयल लॉ के अकॉर्डिंग प्रेशर घट जाता है, तो बाहर से एयर अंदर की ओर आ जाती है, ठीक है ना। यदि किसी कारण से हम थोरेसिक कैविटी में हम, हम छेद कर दें तो क्या होगा, भले ही लंग्स डैमेज ना हो, लंग्स डैमेज ना हो, थोरेसिक कैविटी में छेद कर देंगे तो जो एक्सपांशन है उसमें जो है वो लंग्स जो है, मैंने कहा ना वैक्यूम के समान अरेंजमेंट होता है, तो लंग्स अपने आप को एक्सपांड नहीं कर पाएंगे, लंग्स कोलैप्स कर जाएंगे, ठीक है। इसीलिए जो है कई बार जो है वो ऐसी इंजुरी जिसमें कि लंग्स में डैमेज नहीं होता है तब भी वो डेथ का कारण बन जाती है, क्योंकि थोरेसिक कैविटी में छेद हो चुका होता है, जिसके चलते क्या होता है कि वो जो नॉर्मल जो, जो वैक्यूम को जो मेंटेन है वो करना होता है थोरेसिक कैविटी के अंदर, वो मेंटेन नहीं रह पाता है। तो, तो होता क्या है बेटा कि थोरेसिक कैविटी के वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए external intercostal muscle rib cage को ऊपर खींचती है, डायफ्राम नीचे की ओर जाता है, वॉल्यूम बढ़ जाता है। और जब एक्सपायरेशन करते हैं तो डायफ्राम रिलैक्स हो जाएगा, वापस से वॉल्यूम कम कर देगा, एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल जो है वो भी रिलैक्स हो जाएंगी, ठीक है ना, क्लियर।
तो आंसर आ गया इसका A. Question number five, asthma is caused by, asthma किस कारण से होता है, अस्थमा किस कारण से होता है, क्या अस्थमा is caused by, ये भी बेटा एग्जाम का सबसे इंपॉर्टेंट मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन है। तो देखो बेटा, लंग्स का इंफेक्शन किसमें होता है बेटा, निमोनिया में, के निमोनिया में लंग्स जो है वो इन्फेक्ट करते हैं, निमोनिया में, ठीक है, पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस में, ठीक है ना, लंग्स इन्फेक्ट आते हैं, ठीक है, क्लियर। जो अस्थमा होता है, अस्थमा में क्या होता है कि जो ब्रोंकियल्स हैं, जो रेस्पिरेटरी ब्रोंकियल्स है, ब्रोंकाई वाला जो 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 कंडक्टिंग पार्ट है, नॉट हम बोलेंगे अस्थमा में जो कंडक्टिंग पार्ट, जो कंडक्टिंग पार्ट होता है रेस्पिरेटरी ट्री का, उसकी जो स्मूथ मसल है वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है और उससे क्या होता है कि एयर पैसेज जो है वो नैरो हो जाता है। एयर पैसेज नैरो होने से जब हम स्टेथोस्कोप, जब हम जो है वो स्टेथोस्कोप को लगाते हैं, जब हम जो है किसी की जो है चेस्ट में स्टेथोस्कोप को लगाते हैं, तो लगाने के बाद हमको एक नीजिंग साउंड सुनाई पड़ता है, हमें एक प्रकार से विसिल के समान, विसिल के समान हमें साउंड सुनाई पड़ता है, ऐसी आवाज आती है हमको के, और वो जो आवाज होती है उसको हम पहचान लेते हैं कि भाई अस्थमेटिक प्रॉब्लम इसको हेड के। तो अस्थमा में क्या होता है कि इस ब्रोंकियल मसल्स में स्पाज्म हो जाता है, ठीक है। देखिए आप ना, देख रहे हैं आप अस्थमा में एक नॉर्मल लंग्स का आपको आप देख रहे हैं ब्रोंकियोल्स को, और आप देख रहे हैं अस्थमेटिक ब्रोंकियोल को देख रहे हैं। मसल्स टाइटन, मसल्स में जो स्मूथ मसल है उसमें स्पाज्म हो चुका है, इसमें स्पाज्म हो चुका है, कॉन्ट्रैक्ट होके हो गई है और इसलिए वॉल्यूम कम हो गया है, वॉल्यूम कम हो गया इसलिए एक प्रकार से नीजिंग साउंड हमको सुनाई पड़ता है और इसी कारण सांस लेने में तकलीफ होती है, ठीक है ना। इसलिए ब्रोंकोडाइलेटर्स का इस्तेमाल करते हैं हम, हम जो है ऐसी दवाओं का यूज करते हैं जो इस स्पाज्म को ओपन कर देती है, ठीक है, क्लियर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अब बड़ा अच्छा क्वेश्चन आया भाई, अब लगाओ दिमाग इसमें के, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा। Total lung capacity minus functional residual capacity क्या बनेगा बताओ, ठीक है। Total lung capacity minus functional residual capacity, ठीक है, और अब आपको बताना है कि इसका उत्तर क्या होगा, ठीक है। Total lung capacity minus functional residual capacity, तो अब आंसर क्या आएगा? प्लीज थोड़ा रिकॉल करो, याद करो, सब पढ़ाया मैंने, एक एक चीज पढ़ाया बेटा, बेटा मेरा नाम खराब मत करना भाइयों, ठीक है बच्चों, नाम खराब नहीं करना कमांडोज, ठीक है, ठीक है, तुम्हारे एक ऊपर दाव लगा है भाई, अच्छा करके आना एग्जाम में के। तो देखो चलो हम देख लेते हैं एक बार, एक काम करते हैं, हम एक बार कैपेसिटी को थोड़ा सा देख लेते हैं हम, ठीक है। देखो बेटा क्या देख रहे हैं आप, हमने कहा आपसे टोटल लंग कैपेसिटी मतलब क्या हो गया आपका, मतलब हो गया है आपका कि that, that, इसका मतलब क्या हो गया, tidal volume plus Inspiratory reserve volume plus expiratory reserve volume, ठीक है, प्लस रेसिडुअल वॉल्यूम, ठीक है। टोटल एयर जो लंग्स में, टोटल लंग कैपेसिटी की बात की हमने, टोटल लंग कैपेसिटी की बात की हमने, कहा tidal volume plus inspiratory reserve volume plus expiratory reserve volume और प्लस रेसिडुअल वॉल्यूम, ये total lung capacity. Minus, minus क्या किया हमने, एफआरसी, माइनस किया हमने एफआरसी। एफआरसी क्या होता है बेटा? ये होता है expiratory reserve volume plus residual volume, ठीक है। तो एक काम किया हमने, हमने क्या किया, हमने कैंसिल कर दिया ईआरवी को, हमने ईआरवी से कैंसिल कर दिया, आरवी को आरवी से कैंसिल कर दिया। तो अब क्या आ गया, अब हमको बचा टीवी प्लस आईआरवी बचा, दोनों को मिला के क्या बोलते हैं हम, इंस्पायरेटरी कैपेसिटी कहते हैं। आंसर आ गया हमारा। भैया याद रखना पड़ेगा के मजाक नहीं है ये, नीट है, ठीक है ना, और एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है ये। टीएलसी में से आपने एफआरसी को माइनस किया तो पहले पता होना चाहिए टीएलसी मतलब जितना भी एयर प्रेजेंट है लंग्स में वो सब टीएलसी में गया। Tidal volume, inspiratory reserve volume, expiratory reserve volume और क्या हो गया आपका रेसिडुअल वॉल्यूम के। एफआरसी क्या हो गया, एफआरसी हो गया आपका एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम प्लस जो है वो आपका एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम और प्लस रेसिडुअल वॉल्यूम के आपने माइनस किया तो आपने ईआरवी सीआरवी कैंसिल कर दिया, आरवी से आरवी कैंसिल किया तो क्या बचा, टीवी प्लस आईआरवी बचा, और ये क्या हो गया, ये हो गया इंस्पायरेटरी कैपेसिटी हो गया। तो आंसर क्या आया इसका, ठीक है। अब देखो हम अपना एनसीईआरटी में क्या लिखा है, एनसीईआरटी दिखाता हूं। टाइडल वॉल्यूम कितना होता है, 500 ml, भूलना नहीं। नॉर्मल सांस लेते हैं हम, बगैर एफर्ट के सांस लेते हैं या सांस छोड़ते हैं, that is the tidal volume के। इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम क्या होता है कि हम जो है वो फोर्स, नॉर्मल सांस लेने के बाद फोर्सफुली जितना सांस हम अंदर ले सकते हैं, फोर्सिबल इंस्पायरेशन, वो है आपका आईआरवी 2500 से 3000 ml होता है, ठीक है ना, मिलीलीटर होता है। फिर एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम मतलब है नॉर्मल सांस छोड़ने के बाद हम कितना सांस हवा और बाहर निकाल सकते हैं, it is 1000 to 1100 ml expiratory reserve volume होता है, ठीक है। नॉर्मल सांस लेने के बाद कितना सांस और अंदर ले सकते हैं हम, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम हो गया। नॉर्मल सांस छोड़ने के बाद कितना एयर और बाहर छोड़ सकते हैं, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम हो गया, ठीक है। नॉर्मल सांस लेना और छोड़ना टाइडल वॉल्यूम, ठीक है। रेसिडुअल वॉल्यूम मतलब हम जो है वो फोर्सफुली एयर को बाहर निकालने के बावजूद हमारे लंग्स पूरी तरीके से खाली नहीं होते हैं, वहां पे कुछ ना कुछ एयर प्रेजेंट रहती है, ठीक है, और वो होती है रेसिडुअल वॉल्यूम, उसको हम बाहर नहीं निकाल सकते। दैट इज दी 1100 से लेके 1200 ml होता है, ठीक है ना, क्लियर। फिर इंस्पायरेटरी कैपेसिटी का मतलब क्या हो गया, उसने कहा कि आपने नॉर्मल सांस में जितना एयर अंदर लिया प्लस आपने फोर्सफुली जितना एयर अंदर लिया, that is the inspiratory capacity, कि कुल, कुल कितना हवा आप अंदर ले सकते हो। टाइडल वॉल्यूम, नॉर्मल सांस में आपने हवा अंदर लिया, फोर्सफुली अंदर लिया आपने, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, तो आईआरवी प्लस टीआरवी हो गया इंस्पायरेटरी कैपेसिटी, ठीक है। इसी प्रकार जो एयर आप बाहर छोड़ते हैं और कुल कितना एयर आप छोड़ सकते हो, कितना लंग्स से आप एयर बाहर निकाल सकते हो, tidal volume plus expiratory reserve volume, that is the क्या एक्सपायरेटरी कैपेसिटी। जब हम बोलते हैं फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी की बात करते हैं, एफआरसी फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी की बात करते हैं, तो मतलब ये टोटल वो एयर है जो नॉर्मल सांस छोड़ने के अलावा लंग्स में होती है, ठीक है, मतलब ईआरवी भी शामिल है इसमें और आरवी भी शामिल है इसके अंदर। वाइटल कैपेसिटी का मतलब होता है कि वो सभी एयर जिसको एक व्यक्ति सांस में ले सकता है या छोड़ सकता है, ठीक है, फोर्सफुली ले सकता है या छोड़ सकता है, वो एयर वाइटल कैपेसिटी है। इसमें उस एयर को शामिल नहीं, नहीं करोगे आप जिसको आप बाहर नहीं निकाल सकते हो, that is the residual volume, ठीक है, उसको भी जोड़ लोगे आप इसमें तो क्या बन जाएगा, टोटल लंग कैपेसिटी बन जाएगा। अब ये जितने वॉल्यूम लिखे हैं एनसीईआरटी में सारे एकदम अच्छे से बेटा याद होना चाहिए, ठीक है ना, क्लियर। तो आंसर आपका आ गया, कैसे निकाला मैंने बता दिया बेटा आपको आंसर, है ना। चलिए आगे बढ़ते फटाफट, क्वेश्चन नंबर सेवन, अब तो बनना चाहिए, अब नहीं बनेगा तो पिटाई लगेगी जमकर के। Expiratory capacity is equal to, very good, आपने कहा sir ERV plus TV, answer आ गया, ठीक है, expiratory reserve volume plus tidal volume, clear, simple. A graph is plotted between PO2 and percentage saturation of hemoglobin with oxygen, it is known as, क्या बोलते हैं, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है and this is also most probable question 2021, ठीक है, ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व। तो गलती मत करना, ऑक्सीजन एसोसिएशन कर्व आंसर मत लगाना, जल्दी जल्दी में देखोगे वही दिखाई पड़ेगा और गलत लगाओगे आंसर। ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व, ठीक है, देखिए ये एनसीईआरटी में ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व देखा है जो कि सिग्मोइडल शेप का, जो कि सिग्मोइडल शेप का होता है, ये शेप भी पूछा जाता है इसका, ठीक है। इसका राइट शिफ्ट और लेफ्ट शिफ्ट याद रखना बेटा। राइट शिफ्ट का मतलब है कि हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को छोड़ रहा है, रिलीज कर रहा है। राइट शिफ्ट का मतलब यानी ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व के राइट शिफ्ट होने का मतलब है कि हीमोग्लोबिन ने ऑक्सीजन को छोड़ दिया है, और लेफ्ट शिफ्ट होने का मतलब है जोड़ रहा है अपने साथ में। राइट शिफ्ट होने के लिए वो सभी कंडीशन होती है जिनमें कि हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से एफिनिटी को कम कर लेता है, और ये कंडीशन क्या होती है कि वहां पर CO2 का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गया हो, ये सब एग्जाम के क्वेश्चन है। CO2 का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गया, ऐसा टिश्यू के लेवल पे होता है। जब CO2 का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा तो कार्बोनिक एसिड बनेगा, एसिड बनेगा तो पीएच कम होगा, पीएच कम होगा मतलब हाइड्रोजन आयन बढ़ रहे हैं यहां पे, ठीक है। फिर टेम्परेचर टिश्यू के लेवल पर अधिक होता है, तो आपको इतना याद रखना है कि टेम्परेचर अधिक होने पर, हाइड्रोजन आयन का सांद्रण बढ़ने पर या पीएच के वैल्यू के घटने पर और CO2 के, के पार्शियल प्रेशर के बढ़ने पर oxygen dissociation curve right side shift होता है, जो बताता है कि ऑक्सीजन को हीमोग्लोबिन ने रिलीज कर दिया है। लेफ्ट साइड कब शिफ्ट होता है? और ये जो राइट साइड शिफ्ट है ना, यही इसे ही हम बोलते हैं यहाँ पे बोहर शिफ्ट के, यानी CO2 की हाई पर, CO2 की प्रेजेंस के कारण हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को छोड़ देता है, ठीक है। CO2 की प्रेजेंस के कारण, CO2 की प्रेजेंस के कारण हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को, को से एफिनिटी कम कर लेता है और उसे छोड़ देता है, it is Bohr effect, ठीक है ना। फिर हम कहते हैं लेफ्ट शिफ्ट की बात करते हैं। लेफ्ट शिफ्ट में क्या होता है कि जब, जब जो है वो हीमोग्लोबिन जो है वो एल्वियोलाई के पास पहुंचता है तब क्या होता है, वहां पर CO2 का पार्शियल प्रेशर काफी कम होता है, पीएच वैल्यू जो है वो वहां पर अधिक होता है, वहां पर हाइड्रोजन कॉन्सेंट्रेशन कम होता है, टेम्परेचर भी कम होता है। तो वहां पर क्या होता है, वहां पे कर्व लेफ्ट साइड शिफ्ट होता है और लेफ्ट शिफ्ट होने का मतलब है कि हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन आपस में एफिनिटी को शो करते हैं और हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन जुड़ रहा होता है, ठीक है, हेल्डाने इफेक्ट। चलिए तो आंसर आ गया ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व। याद रखना बेटा, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी मैंने आपको क्वेश्चन को लिया इसको। Question number 9, match the column first with column second को मैच कीजिए। चलिए फटाफट मैच कीजिए, ज्यादा टाइम नहीं है हमारे पास में, जल्दी जल्दी मैच कीजिए इसको, ठीक है। अर्थवर्म स्किन के थ्रू मोस्ट क्यूटिकल, तो ए का फोर, ए का फोर, तो फर्स्ट कैंसिल के। एक्वाटिक आर्थ्रोपोडा में गिल्स होंगे, तो बी का थ्री हो गया, बी का थ्री हो गया, बी का थ्री हो गया, ठीक है, तो आंसर तो बी आ गया हमारा, ठीक है। इंसेक्ट नेटवर्क ऑफ ट्यूब सही है, ठीक है। टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म लंग्स डी का टू सही है, मोलास्का गिल्स सही है, ठीक है। तो आंसर आ गया बी इसका राइट आंसर है B, B is the right answer. Check कर लेते चलो हम, B is the right answer, ठीक है ना बेटा। तो ये हमको सही उत्तर इसका मिल गया, ठीक है। फटाफट आंसर लगाना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको सामने स्क्रीन जहां समझाने का होगा समझाऊंगा, ठीक है। The urge to inhale in human results from, के एक व्यक्ति को सांस लेने की इच्छा क्यों होती है, क्यों टेंडेंसी होती थी, किस कारण से? सिंपल सी बात है बेटा, हमारे जो, जो कीमोरिसेप्टर होते हैं, जो हमारे कीमोरिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं, वो कीमोरिसेप्टर जो होते हैं वे वास्तव में CO2 के पार्शियल प्रेशर को मेजर करते हैं। एक्चुअली वो हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन को, पीएच को मेजर करते हैं और CO2 के पार्शियल प्रेशर को मेजर करते हैं। तो आंसर इसका होगा rising PCO2, that is very important, ठीक है ना, क्लियर, आंसर is a. फिर question 11, which are the three main layers that form the diffusion membrane? वे कौन सी तीन परतें होती हैं जो डिफ्यूजन मेम्ब्रेन को बनाती हैं? एक तो बेटा एल्वियोलाई की स्क्वामस एपिथेलियम, फिर कैपिलरी की एंडोथेलियम और बेसमेंट सब्सटेंस। देखो अब क्या होगा आंसर होगा, thin squamous epithelium of alveoli, endothelium of alveoli capillaries और बेसमेंट सब्सटेंस। तो आंसर तो बी होना चाहिए इसका।
हाँ ठीक है, आंसर इज बी। देखो एनसीईआरटी का इमेज याद रखना बेटा, लेवल करने को भी आ सकता है ये, ठीक है, answer is B. Question number 12, अब देखो फटाफट आंसर करो इसका। बॉक्स में रखा है ए बी सी को, एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन है, मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन है, एग्जाम में आने की संभावना है, मैं वही क्वेश्चन करा रहा हूं जो एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है ना, ठीक। तो देखो बेटा क्वेश्चन नंबर 12 सही सही सॉल्व करना है, ठीक है, बिल्कुल कॉमन सेंस इस्तेमाल कीजिए, पढ़ा हुआ है हमने, आपको पता होना चाहिए कि एटमॉस्फेरिक एयर में CO2 का कॉन्सेंट्रेशन कितना होता है, दैट इज 0.3, ये आंसर कैंसिल, ठीक है, ठीक 0.3 यहां पे आ गया। फिर जो ब्लड ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड के जो फर्क होता है, यानी ऑक्सीजन, मैंने आपसे कहा कि जो फर्क होता है वो फर्क कितना आएगा बेटा यहाँ पे देखो, ध्यान से रट के ध्यान से देखिए, बताइए इसमें, ठीक है, बी और सी, सी को बताइए, आइडेंटिफाई कीजिए इसमें के, यानी जो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है उसमें ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कितना होता है, यहां होता है, ये होता है 40, ठीक है, और टिश्यू में CO2 कितना होता है, 45 होता है, ठीक है। देखो कहां दे रखा आंसर में, answer is A is the right answer. ये टेबल याद रखनी पड़ेगी भाई, दिखा देता हूं आपको कौन सी टेबल है, ये टेबल है के, ये टेबल है बेटा के, ये टेबल एनसीईआरटी का है, याद रखना पड़ेगा आपको, प्लीज भूलना नहीं इसको, समझ गए, ठीक है, क्लियर। चलिए तो आंसर आ गया हमारा इसमें ए। क्वेश्चन नंबर 13, फिर से देखो जो पढ़ा है उसी में बता चुका अभी आपको, सही उत्तर आना चाहिए। If a person exhale out forcefully by applying all his effort, ठीक है ना, फोर्सफुली मतलब उसने आपका टाइडल वॉल्यूम भी बाहर निकाल दिया, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम भी बाहर निकाल दिया, ठीक है। What will be the pulmonary volume inhaled by him immediately under the normal condition? Normal condition में बगैर कोई फोर्स लगाए यदि वो अंदर सांस लेगा तो क्या क्या वॉल्यूम अंदर लेगा? एक तो अपना ईआरवी अंदर लेगा जो बाहर निकाल दिया फोर्सफुली उसने, और टीवी अंदर लेगा, ठीक है, मतलब एक्सपायरेटरी कैपेसिटी की बात कर रहे हैं, क्लियर। मतलब हमें एक्सपायरेटरी, भाई जो आपने फोर्सफुली बाहर निकाला ईआरबी वो भी अंदर लेगा और नॉर्मल वॉल्यूम टीवी भी अंदर लेगा। आंसर आ गया सी इसका, clear. Question number 14, solubility of CO2 is, कितने गुना अधिक होती है ऑक्सीजन से? आंकड़े याद रखना बेटा, डेटा याद रखना, भूलना नहीं। That is 20 to 25 times more solubility होती है CO2 के as compare to the O2, ठीक है, answer is B. Question number 15, most probable question, exam में आने की संभावना, ठीक है, एनसीईआरटी का ही स्टेटमेंट है, क्वेश्चन में कन्वर्ट किया गया है बेटा, कि बताइए A B C fill in the blanks दे रखे हैं तो ए बी सी को फिल कीजिए, ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है।
बताओ यार, है ना। देखो बेटा, जो ब्रीथिंग में, रेस्पिरेशन में जो रिसेप्टर्स हैं वो बेसिकली CO2 के कॉन्सेंट्रेशन को पहचानते हैं, उसके पार्शियल प्रेशर को पहचानते हैं, हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन को पहचानते हैं, तो मतलब they are the chemosensitive area, ठीक है ना, highly sensitive to the CO2 और हाइड्रोजन आयन, ठीक है। सीधा स्टेटमेंट है ये, सीधा स्टेटमेंट है ये, ऐसे स्टेटमेंट एनसीईआरटी के आते हैं बेटा एग्जाम में, ठीक है ना। तो आंसर क्या होगा इसका, आंसर ढूंढते चलो, आंसर कहां गया इसका, कीमो, ये तो कैंसिल हो गया, कीमो CO2 hydrogen ion, ठीक है ना। तो आंसर आ गया इसका, delta D is the right answer. Question number 16, column first को कॉलम सेकंड से मैच करना है, सही उत्तर चुनना है, ठीक है। फर्स्ट को सेकंड से मैच कीजिए। अस्थमा बताया मैंने अभी, ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स का इन्फ्लेमेशन है। एम्फाइसिमा में जो एल्वियोलाई होती है, जो क्रोनिक स्मोकिंग करते हैं, जो लोग धुएं वाली फैक्ट्री में काम करते हैं, ठीक है, उन लोगों में जनरली क्या होता है, जो ऑक्यूपेशनल डिसऑर्डर जिनको होते हैं, कहीं पे डस्ट थी, कहीं पे कॉटन डस्ट था, तो वो इकट्ठा हुआ, तो उससे एल्वियोलाई का जो टर्मिनल हिस्सा होता है वो डैमेज आता है, ठीक है, परमानेंट डैमेज आता है। तो क्रोनिक डिसऑर्डर होता है इसमें कि एल्वियोलाई की वॉल परमानेंटली डैमेज कर जाती है, एम्फाइसिमा। ऑक्यूपेशनल डिजीज में क्या होता है, लंबे एक्सपोजर के कारण क्या होता है, केमिकल जो है वो वास्तव में लंग्स में जमा होने लगते हैं और फाइब्रोसिस करते हैं वो, तो ठीक है, 1 2 3 तीनों सही हो गया ये। एम्फाइसीमा का मेन कारण होता है सिगरेट स्मोकिंग, ठीक है, तो 1 2 3 is the right answer. Question number 17, chloride shift is called. Chloride shift को, क्लोराइड शिफ्ट को क्या कहा जाता है? देखो बेटा, कई चीजें एनसीईआरटी में डायरेक्टली मेंशन नहीं है, पर कन्वेंशनल क्वेश्चन है ये, बार बार पूछे गए क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट है के, तो ये भ्रम में मत रहना कि आपसे नहीं पूछेंगे वो के। Chloride shift you should know about because basic phenomena है के। तो क्लोराइड शिफ्ट क्या होता है? देखो बेटा, क्लोराइड शिफ्ट को क्या बोलते हैं, देखो क्या होता है कि जो आरबीसी है, जब, जब भी कभी CO2 को ट्रांसपोर्ट करते हैं तो आरबीसी के अंदर CO2 क्या होता है, आरबीसी के अंदर मैक्सिमम नहीं, मेनली आरबीसी के अंदर कार्बोनिक एनहाइड्रेज नाम का एंजाइम होता है। सबसे अधिक कॉन्सेंट्रेशन में ये ब्लड में आरबीसी के अंदर मिलता है कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम, और ये CO2 plus H2O को जो है, को जो कार्बोनिक एसिड जो बनता है उसको डिसोसिएट होने, कर, होने में हेल्प करता है। हाइड्रोजन आयन जो मैंने कहा जो डिसोसिएट हुआ है, तो जो बाइकार्बोनेट आयन होते हैं, बाइकार्बोनेट आयन के रूप में मेनली CO2, mainly जो CO2 होता है वो मेनली बाइकार्बोनेट आयन के रूप में उसको जो है हम जो है वो, इसको हम जो है वो लंग्स तक, एल्वियोलाई तक भेजते हैं और इसको ये ट्रेवल करता है। यानी हम ऐसा बोल सकते हैं कि रेस्पिरेटरी सिस्टम में जो CO2 है उसे एलिमिनेट करने के लिए जो, जो फॉर्म काम आता है वो होता है बाइकार्बोनेट आयन। अब बाइकार्बोनेट आयन को क्या करते हैं कि यदि, यदि वो आरबीसी के अंदर प्रेजेंट रहेगा तो जो हीमोग्लोबिन है उसमें हाइड्रोजन जुड़ जाता है, एंड जब जैसे ही ये एसिड डिसोसिएट होता है कार्बनिक एसिड तो हाइड्रोजन आयन बनेगा, कार्बनिक आयन बनेगा, तो हाइड्रोजन आयन को जो है हीमोग्लोबिन अपने पास जोड़ लेता है, एच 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 भी बन जाता है। वो बाइकार्बोनेट आयन को आरबीसी से बाहर कर देते हैं। अब यहां पर एक एंटीपोर्ट सिस्टम काम करता है, आरबीसी की मेम्ब्रेन पर एक एंटीपोर्ट सिस्टम काम करता है, बाइकार्बोनेट आयन को बाहर फेंक देगा और बाहर बदले में बाहर से अब आयन को बाहर फेंकेगा तो आयनिक बैलेंस को मेंटेन रखना पड़ेगा, माइनस को बाहर किया तो बाहर से एक दूसरा माइनस अंदर आता है, that is chloride ion. तो क्लोराइड शिफ्ट इसको बोलते हैं। This is also known as the Hamburger's phenomena, इसे हम हैमबर्गर फिनोमिना कहते हैं और ये CO2 के ट्रांसपोर्टेशन से जुड़ा होता है, ठीक है। मोस्ट ऑफ the हम कहते हैं कि मोस्ट ऑफ the जो है वो हम कहते हैं कि जो मोस्ट ऑफ the जो आपका H C, H C O three जो होता है, बाइकार्बोनेट जो होता है, वो बाइकार्बोनेट जो होता है उसको जो है वो इरिथ्रोसाइट के अंदर बनता है और इसको एक एंटीपोर्ट सिस्टम से बाहर की ओर जो है पंप कर देते हैं, बाहर पंप कर देते हैं और बदले में क्लोराइड को अंदर ले आते हैं, इसलिए इसको क्लोराइड शिफ्ट कहते हैं, ठीक है, क्लियर। बोहर इफेक्ट मैंने आपको बताया पहले भी, मैंने कहा बेटा बोहर इफेक्ट का मतलब क्या होता है कि जब टिश्यू के पास में हीमोग्लोबिन, ऑक्सी हीमोग्लोबिन टिश्यू के पास पहुंचता है तो वहां पर CO2 का परसेंटेज अधिक होता है, वहां पर CO2 का पार्शियल प्रेशर अधिक होता है, टिश्यू के पास में पीएच कम होता है, इसलिए हीमोग्लोबिन की एफिनिटी ऑक्सीजन के लिए कम हो जाती है और वो ऑक्सीजन को छोड़ देता है, इसे बोहर इफेक्ट बोलते हैं। और इसका ठीक उल्टा होता है एल्वियोलाई के पास में, जैसे एल्वियोलाई के पास में हीमोग्लोबिन पहुंचता है तो ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर वहां पे अधिक होता है, CO2 का कम होता है, तो अब ऑक्सीजन के लिए हीमोग्लोबिन की एफिनिटी बढ़ जाती है, उसे हेल्डाने इफेक्ट कहते हैं। तो please don't forget Bohr effect, Haldane effect and Hamburger phenomena. भले ही एनसीईआरटी में नहीं दे रखा है पर आपको याद होना चाहिए, ठीक है, क्लियर क्लियर, याद रखना बेटा, इंपॉर्टेंट है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, chloride shift is called, अब देख लिया हमने इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है wind pipe arises from, wind pipe कहां से, जहां, जहां, यहां से उत्पन्न होते हैं, मतलब कौन से स्ट्रक्चर के पास में ट्रेकिया की शुरुआत होती है। विंड पाइप बोले तो ट्रेकिया, विंड पाइप बोले तो ट्रेकिया, तो याद रखना बेटा लैरिंग्स के बाद, लैरिंग्स के बाद जो है वो ट्रेकिया की शुरुआत होती है। तो आंसर इसका सिंपल सा है एट के, ठीक। क्वेश्चन नंबर 19, आप देखो आपको अरेंज करना, सब बता चुका हूं आपको मैं के। Arrange the following in order of increasing volume, volume के बढ़ते हुए क्रम में, वॉल्यूम के बढ़ते हुए क्रम में, मतलब पहले कम रखना है फिर सबसे लास्ट में सबसे अधिक रखना है। अरेंज कीजिए इसको फटाफट, सॉल्व कीजिए, सॉल्व कीजिए बेटा इसको। सबसे कम है टाइडल वॉल्यूम, 500 ml, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हो गया, एक्सपिरेटरी वॉल्यूम 1000 टू 1100, है ना, इतना ही होगा। रेस्टल वॉल्यूम 1100 टू 1200, ठीक है। वाइटल कैपेसिटी सबसे इन सबसे अधिक होगा, सबको जोड़ने के बाद आएगा। तो मतलब क्या हो गया आपका, टाइडल वॉल्यूम उससे अधिक, एक्सपायरेटरी वॉल्यूम उससे अधिक, रेस्टल वॉल्यूम उससे अधिक, वाइटल कैपेसिटी। तो आंसर क्या आएगा, 1 3 2 4। Answer should be C, C is the answer. Check कर लेते हैं, चलो देखिए, है ना, टाइडल वॉल्यूम 500 ml, ठीक है। फिर क्या था उसमें, expiratory reserve volume 1000 to 1100 ml, residual volume 1100 to 1200 ml, ठीक है। वाइटल कैपेसिटी सबको जोड़ लोगे आप, बड़ा वैल्यू वॉल्यूम समझ में आ रहा है वो तो देख के, ठीक है ना, आंसर आ गया आपका, ठीक है बेटा, क्लियर। चलिए, क्लोराइड शिफ्ट किसके रिस्पॉन्स में होता है, अभी बताया मैंने, chloride shift occurs in response to bicarbonate ion को बाहर भेजने के लिए एक एंटीपोर्ट सिस्टम काम करता है। बाइकार्बोनेट आयन को आरबीसी से बाहर करते हैं, प्लाज्मा में जाता है, प्लाज्मा के थ्रू ये कैरी होता है और क्लोराइड अंदर जाता है। तो answer is bicarbonate. Question number 21, a molecule of haemoglobin carries how many oxygen molecule? के हीमोग्लोबिन के एक मॉलिक्यूल में कितने ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को कैरी करता है? भाई एक हीमोग्लोबिन में दो अल्फा दो बीटा चेन होती है, हर एक के पास एक हीम ग्रुप होता है, तो चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को वो कैरी करता है। Clear. 22, major part of CO2 is transported to respiratory surface as, अभी देखो आगे, अभी मैंने बताया था कि CO2 का मेजर पार्ट जो है वो रेस्पिरेटरी सरफेस तक किस फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होता है, तो अभी मैंने कहा था आपसे this is transported in the form of bicarbonate ion, 70 से 75%, है ना, ठीक है। Question number 23, asphyxia occurs due to, asphyxia या श्वसन अवरोध इसके कारण होता है जब ऑक्सीजन बॉडी को मिलना कम हो जाती है, जब ऑक्सीजन का लेवल का बॉडी में काफी कम हो जाता है, तो उस कंडीशन को क्या बोलते हैं बेटा, उस कंडीशन को हम बोलते हैं एस्फाइक्सिया बोलते हैं। उस कंडीशन के लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं, उसके लिए हम जो है वो एस्फाइक्सिया वर्ड का हम इस्तेमाल करते हैं। तो आंसर क्या होगा इसका, fall in the oxygen level, ठीक है। Question number 24, oxygenated blood from lungs is carried to the heart by, lung से ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट तक कौन लेके आता है? याद रखिए जो भी ब्लड वेसल्स, जो भी ब्लड वेसल हार्ट तक आते हैं वो वीन्स होते हैं, और जो हार्ट से दूर यानी हार्ट के पास जो आता है वो वीन्स होता है, हार्ट से जो दूर जाता है वो आर्टरी होता है। तो मतलब जाहिर सी बात है हार्ट तक आ रहा है तो आर्टरी तो हो नहीं सकता है, ठीक है, वीन से, और लंग्स से आ रहा है तो पल्मोनरी वीन है। क्लियर, सिंपल सा क्वेश्चन है। Question number 25, Blue copper protein complex content in some mollusca in their plasma for oxygen transport के पूछ रहा है ब्लू कलर का पिगमेंट कौन सा है जो मोलास्का के ब्लड में देखने मिलता है, प्लाज्मा में देखने मिलता है। That is the haemocyanin, it is the blue blood. और क्लोरोक्रोनिन जो होता है वो ग्रीन ब्लड के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ग्रीन, ठीक है। Haemoglobin red and this is the blue, ठीक है। ये सब ऑक्सीजन कैरिंग पिगमेंट है। बिलीरुबिन जो होता है ये बाइल पिगमेंट होता है, ठीक है। Question number 26, carbon dioxide entering, entering erythrocyte react with water to form carbonic acid. Carbon dioxide जो एरिथ्रोसाइट में इंटर करती है, आरबीसी में इंटर करती है, वाटर से क्रिया करती है, कार्बोनिक एसिड बनता है। यहां पर कौन सा एंजाइम काम करता है? मैं कह रहा हूं आपसे 2021 का एमसीक्यू है एग्जाम का, ठीक है, है ना। मैं कह रहा हूं बेटा आपसे आएगा एग्जाम में। आंसर इज सिंपल सा क्वेश्चन है, सबसे फास्टेस्ट काम करने वाला एंजाइम है ये, that is the carbonic anhydrase the answer. Clear? Question number 27, bicarbonate ion is produce inside, कहां बनते हैं अभी बताओ, देखो सब कनेक्टेड है, ये समझा ना, वो सब आपस में कनेक्टेड है। बताइए बाइकार्बोनेट आयन जो है वो कहां बनते हैं बेटा? सिंपल सी बात है, मैंने आपसे कहा most of the carbonic anhydrase enzyme जो है वो एरिथ्रोसाइट के अंदर पाया जाता है, वहीं पर बाइकार्बोनेट आयन का फॉर्मेशन होता है, तो आंसर इसका होगा एरिथ्रोसाइट इज द आंसर, ठीक है। 28, 28, about 1500 ml of air left in lungs even after forceful expiration is called. Actually में ये कितना होता है, 1100 से लेकर 1200 ml होता है, पर लिखा है एग्जाम में, क्वेश्चन आया तो पूछा उन्होंने, तो इस एयर को क्या बोलोगे आप? दैट इज सिंपल सी बात है कि आप फोर्सफुल एक्सपायरेशन के बावजूद जब लंग्स से आप फोर्सफुल एक्सपायरेशन करते हैं, सांस बाहर छोड़ते हैं, तब भी कुछ एयर अंदर रह जाता है, that is the residual volume, that is the residual volume. Answer is C. Question number 29, oxygen dissociation curve of haemoglobin is, बताइए अभी कहा था मैंने आपसे किस शेप का कर्व होता है ये? सिग्मोइडल कर्व होता है। अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बच्चों ने बोला सर बहुत सिंपल क्वेश्चन दे रहे हो आप, बहुत ही लड्डू क्वेश्चन दे रहे हो। एग्जाम में बेटा ऐसी क्वेश्चन आते हैं, इनमें गलती नहीं करना है। लड्डू है तो तुम 50 में से 50 सही करो, लड्डू है तो तुम सब सही करो ना भाई, ठीक है, अच्छी बात है, एक बार सुन रहे हैं इन क्वेश्चन को हम। अब हम तुमको बोले कि भाई भयंकर टाइप क्वेश्चन लेके आएगा ही नहीं एग्जाम में, क्या मतलब का हमको, हमको वो सब चीजें जो कॉमन चीजें जो एग्जाम में आने की अधिक से अधिक संभावना उन पर पहले फोकस करना है, ठीक है ना, क्लियर। तो क्या होगा, सिग्मोइडल कर्व होगा। क्वेश्चन नंबर 30, चलो लगाओ आप सॉल्व करो उसको, लेवल करना लेवल कीजिए, मैं वक्त टाइम दे रहा हूं आपको, ध्यान से ऑप्शन पढ़िए और लेवल कीजिए।
एनसीईआरटी में इससे मिलता जुलता एक इमेज दे रखा है, ठीक है। ये तो क्लियर है हमको कि बी दिखाई पड़ रहा है, ये थायराइड है, इसमें कोई डाउट नहीं है। ए क्या है? ए है एपिग्लॉटिस, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। तो ए है एपिग्लॉटिस, तो एक ही जगह रखा है एपिग्लॉटिस, यहां रखा है, ठीक है। बी थायराइड दे रखा है यहाँ पे, मेरे हिसाब से तो आंसर डी होना चाहिए इसका। चलो चेक कर लेते हैं एक बार, ठीक है। फिर अब डी और सी में, हाँ सी में उसने क्या किया, सी में ट्रेकिया बता रहा है, डी में मतलब अब ये तो कंफ्यूजिंग है, एरो ऐसा लगा हुआ है सी और डी का, लेकिन हमें ये पता है कि ए एपिग्लॉटिस है और बी जो है थायराइड है, ये कंफर्म है। को हमने ऑप्शन में देखा तो हमको ये आंसर मिलना चाहिए। देखते हैं हम एनसीईआरटी का में देखो, देखो ए एपिग्लॉटिस, देखो बना बनाना, ये epiglottis, A this is the epiglottis, ठीक है, ऐसी था ना, देखो इमेज में दिखाई दे रहा है एपिग्लॉटिस, ठीक है ना, क्लियर। देखो answer is right, D is right. मैंने कहा ना ए एपिग्लॉटिस है, बी थायराइड। कई बार बेटा ऐसा होगा एग्जाम में, बिल्कुल दिमाग में डाल लीजिएगा, कई एग्जाम में एक या दो इमेज ऐसे ऐसे होंगे, फिजिक्स में भी हो सकता है, बायो में भी हो सकता है, एक या दो इमेज ऐसे होंगे जहां पे लेवलिंग कंफ्यूजिंग होगी, तो इसलिए बाकी चीजों को देखकर आपको डिसाइड करना है। फिर क्वेश्चन नंबर 31, हिकअप्स क्यों आते हैं? Hiccups is due to activity of, hiccups क्या होते हैं बेटा बेसिकली बताइए सही उत्तर, सही उत्तर पहले आप दीजिए। हिकअप्स जो होते हैं that is the incomplete inspiration होते हैं, जर्की होते हैं, एकदम झटके के साथ हवा अंदर आती है, क्योंकि डायफ्राम जो है जब ज्यादा खाना खा लेते हैं तो जो है कई बार क्या होता है स्टमक का साइज एकदम बढ़ जाता है और कुछ प्रकार से इरिटेशन होता है डायफ्राम में। डायफ्राम जो है वो उसमें कहता है, आपने कभी गौर किया खाना खाने के बाद यदि हम पानी ना पिए तो कई बार हिचकी आने लगती है, क्योंकि आप जब फूड अंदर लेते हैं तो स्टमक का वॉल्यूम बढ़ता है उसमें, और उससे कई बार डायफ्राम को इरिटेशन होता है, तो उससे वो जनरली जो क्या करता है वो फोर्सफुल कॉन्ट्रेक्शन करने लगता है, जो रैपिड होते हैं वो हिकअप्स होता है, ठीक है, diaphragm jerky incomplete inspiration. 32, pleura is double membrane sac which, अब बताओ किसको इन्वेलप करता है प्लूरा? प्लूरल, प्लूरा सबका संबंध लंग्स से होता है, सिंपल सा क्वेश्चन है, इन्वेलप द लंग्स के, और जो है प्लूरल कैविटी में प्लूरल फ्लूइड भरा होता है बेटा, याद रखना इसको, ठीक है ना, clear. 33, if the thoracic wall but not lungs is punctured, मैंने बताया अभी थोड़ी देर पहले, थोरेसिक वॉल को यदि छेद कर दिया है, पंचर हो जाए थोरेसिक वॉल, लंग्स ठीक ठाक रहे तो क्या होगा, तो भी व्यक्ति की डेथ हो जाएगी, क्योंकि लंग्स कोलैप्स कर जाएंगे। क्योंकि लंग्स को मेंटेन रहने के लिए क्या होता है, लंग्स जो होते हैं वो स्ट्रेच फॉर्म में होते हैं के, जैसे ही जो है थोरेसिक वॉल का वॉल में छेद होगा तो क्या होगा कि जो लंग्स का जो वॉल्यूम है, लंग्स जो है वो जो है लंग्स जो पूरे के पूरे अपने आप को मेंटेन किए, स्ट्रेच कंडीशन मेंटेन किए थे, वो एकदम जो है वो जो है कॉलेप्स कर जाएंगे, उनके साइज में छोटे जाएंगे और आप, आपका सांस लेने में दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि हम सांस इसलिए ले पाते हैं क्योंकि हमारा थोरेसिक वॉल बाहर मूव करता है तो लंग्स बाहर खिंच जाते हैं, वॉल्यूम बढ़ जाता है, ठीक है।
जब ऐस, जब वो, वो छेद हो जाएगा तो ये जो मूवमेंट होता है थोरेसिक वॉल का मूवमेंट, यहां पर वैक्यूम खत्म हो जाएगा। ये जो प्लूरल फ्लूइड के कारण एक पूरा का पूरा वाटर टाइट एंड हम बोलेंगे एक टाइट जैकेट समान जो बना होता है वो खत्म हो जाएगा यहाँ पे। तो सा-, तो आपका भले ही कॉन्ट्रेक्शन होगा लेकिन जो है वो लंग्स एक्सपांड नहीं करेगा, तो सांस नहीं ले पाएगा व्यक्ति, लंग्स कोलैप्स कर जाएंगे, ठीक है। आंसर is B. ये एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है बेटा, ठीक है। 34, the Hering Breuer reflex is related to, के हेरिंग ब्रूअर रिफ्लेक्स का संबंध किससे है? अब ये रिफ्लेक्स नहीं दे रखा है एनसीईआरटी, मुझे मालूम अच्छे से मालूम है के, लेकिन ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है बेटा, मोस्ट कॉमन क्वेश्चन में से एक है। तो हमारे जब हमारे लंग्स कहीं ओवर स्ट्रेच ना कर जाएं, ज्यादा ना खिंच जाएं, इसलिए लंग्स में स्ट्रेच रिसेप्टर होते हैं जो लंग्स के फूके हवा लेने के बाद में वो लंग्स में एक प्रकार से क्या करते हैं, लंग्स में एक प्रकार से स्ट्रेच रिसेप्टर इंफॉर्मेशन देते हैं कि नहीं इसके आगे और हमको एक्सपांड नहीं करना है, इसलिए फिर जो है हम और लंग को एक्सपांड नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये होता है हेरिंग ब्रूअर रिफ्लेक्स। तो ये क्या होते हैं, इसका संबंध होता है पल्मोनरी इन्फ्लेम, इन्फ्लेशन से, ठीक है, सांस लेने से इसका संबंध होता है, ठीक है। 35, an instrument for measuring the air capacity of lungs. Lungs की एयर कैपेसिटी को मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं हम? स्पायरोमीटर का हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ब्लड प्रेशर के लिए स्फिग्नोमैनोमीटर का यूज करते हैं हम, ठीक है। स्पायरोमीटर का हम यूज करते हैं, ठीक है। हार्ट साउंड को सुनने के लिए हम स्टेथोस्कोप का यूज करते हैं हम, ठीक है ना। स्पायरोमीटर से हम कौन सा एयर वॉल्यूम नहीं नाप सकते हैं? रेसिडुअल वॉल्यूम को हम स्पायरोमीटर से नहीं नाप सकते हैं क्योंकि वो बाहर निकलते ही नहीं है लंग से, ठीक है। 36, मैच करो कॉलम को बेटा, कॉलम मैच कीजिए। अब देखो, अब तो आपको पता ना चाहिए, तो बड़ा, बड़ा अच्छा क्वेश्चन आ गया, फिर से सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन आ गया इसके, तो कॉलम को मैच कीजिए। ये बेटा मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन में से एक है, ठीक है। कॉलम को मैच कीजिए, बताइए क्या सही उत्तर होगा इसका। रेसिडुअल वॉल्यूम क्या है बेटा? 500 ml, तो ए का थर्ड, ए का थर्ड एक ही जगह पे दे रखा है, बस आगे आंसर। हम लगाएंगे ही नहीं दिमाग, हम दिमाग लगाएंगे ही नहीं, ठीक है ना, बिल्कुल एकदम। अरे गलत कर दिया मैंने, कैसे? अरे मैं उसको टाइडल वॉल्यूम बोल, बोल समझ, हाँ नहीं नहीं दिमाग लगाएंगे भाई, ठीक है, मैं अपनी बातों से वापस मुकरता हूं मैं, ठीक है, गलती से मैंने उसको टाइडल वॉल्यूम पढ़ लिया। टाइडल वॉल्यूम 500 ml, तो सी का थर्ड, ऐसा होता है, सी का थर्ड, ओवर कॉन्फिडेंस में कई बार गलती होती है, सी का थर्ड, ठीक है। इंस्पायरेटरी कैपेसिटी क्या हो गया बेटा अपना, हाँ रेसिडुअल वॉल्यूम कितना होता है, ये 1100 से 1200 ml होता है रेसिडुअल वॉल्यूम के, तो ए का हो गया फोर, फोर हो गया के। इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम क्या हो गया बेटा, बी का हो गया फर्स्ट हो गया के। इंस्पायरेटरी कैपेसिटी क्या हो गया, 3000 से three five five thousand five hundred M L हो गया, ठीक है। मतलब रेस्ट, देखो रेस्टल वॉल्यूम कितना है, 1100 एम एल से 1200 एम एल है, ठीक है, है ना। तो फर्स्ट का हमने थ्री, थ्री, फर्स्ट का क्या आया, फर्स्ट का आपका 4 आ गया, फर्स्ट का 4 जो है दो ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पे दोनों कैंसिल हो गए, ठीक है। सेकंड फिर हमें पता है इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, चलो नहीं मालूम हमने छोड़ दिया। टाइडल वॉल्यूम हमने कहा सिंपल दो तीन वॉल्यूम तो याद रखना है, 500 एमएल है तो सी का 3 आ गया, तो सी का 3 आ गया आपका यहाँ, तो आंसर आपका आ गया delta D is the right answer, ठीक है। जैसे मैंने जल्दबाजी में क्या हुआ, मेरे दिमाग में था टाइडल वॉल्यूम, तो मैंने रेसिडुअल वॉल्यूम को देखते हुए भी टाइडल वॉल्यूम पर समझा मैंने उसको, तो ऐसी गलती मत करना। देखो जब मैं पढ़ाते पढ़ाते कर दिया इसको तो आप एग्जामिनेशन हॉल में कर सकते हैं, इसलिए दिमाग में कई बार जो भरा होता है ना वो एकदम से निकल आता है, इसलिए थोड़ा ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना, ठीक है, है ना। हम तो यहाँ पे ठीक कर लेंगे, बोले काला गोला ठीक नहीं होता भाई वो, है ना, इसलिए ध्यान रखना, ठीक है। तो फिर 37, a limit of gases exchange of respiratory membrane between alveoli and pulmonary blood is known as, मतलब बोल रहा है a limit of gases exchange of respiratory membrane between alveoli and pulmonary blood is known as, के बोल रहा है कि कि, कितना गैसेस एक्सचेंज रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन और में आ, के थ्रू एल्वियोलाई और पल्मोनरी ब्लड के बीच हो पाता है, that is the known as diffusing capacity बोलते हैं, ठीक है। That is a new question बेटा, याद रख के। डिफ्यूजिंग कैपेसिटी का मतलब होता है ये वो लिमिट होती है जितना एयर डिफ्यूज हो सकता है थ्रू the respiratory surface, जो कि एल्वियोलाई की सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम और कैपिलरी के एंडोथेलियम और बेसमेंट सब्सटेंस से बनी होती है, ठीक है। 38, जब डायफ्राम, एक व्यक्ति का डायफ्राम कंप्लीटली डोम शेप है तो क्या इंडिकेट कर रहा है? कंप्लीटली डोम शेप है मतलब सांस वो छोड़ चुका है पूरी, अब अंदर आएगा सांस लेने के लिए, मतलब एक्सपायरेशन कंप्लीट हो गया, अब इंस्पायरेशन की तैयारी करेगा, मतलब ये है end of expiration and beginning of inspiration. Answer 30, यही तो होगा ना, आप पूरा डोम शेप हो चुका, मतलब सांस पूरी वॉल्यूम कम कर दिया, सांस पूरा छोड़ दिया उसने, अब सांस लेगा अंदर वो, आंसर ए आएगा, सही है, ठीक है। 39, location of intercostal muscles, intercostal muscles की लोकेशन कहां होती है? इंटर मतलब दो के बीच में, कॉस्टा मतलब रिब्स, कॉस्टा मतलब रिब्स, इंटर मतलब दो के बीच में, तो आंसर आ गया बिटवीन रिब्स, ठीक है। 40, controlling centre of normal breathing in mammals lies in, अब ये याद रखना रखे, नॉर्मल ब्रीथिंग के लिए जो कंट्रोलिंग सेंटर मैमल्स में कहां पर होता है बेटा, आंसर क्या होगा इसका बताओ, what is the right answer बताइए, medulla oblongata is the right answer, ठीक है ना, मेडुला एंड पॉन्स याद रखना है आपको, ठीक है। फिर In asthma, asthma the affected organ area of lungs, मैंने बताया था कि अस्थमा में लंग्स का कौन सा एरिया अफेक्टेड होता है, याद रखना। अस्थमा का असर जो है वो एल्वियोलाई, एल्वियोलाई में सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम होती है, तो एक्चुअली में जो अस्थमा में जो कॉन्ट्रैक्शन होता है वो कंडक्टिंग पार्ट में होता है, डिफ्यूजिंग या एयर एक्सचेंज पार्ट में नहीं होता है। तो अस्थमा में जो अफेक्टेड एरिया होता है that is the conducting part. तो कई बच्चे आंसर ऑल लगा देंगे, गलत आंसर है बेटा। कंडक्टिंग पार्ट जो है ब्रोंकियोल्स वाला हिस्सा वहां पर कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है वो, ठीक है। फिर 42 2021 का expected question, most probable question, पढ़िए क्वेश्चन आंसर दीजिए। न्यूमोटैक्सिक सेंटर और रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर कहां पाए जाते हैं बताइए, ठीक है। देखो बेटा है ना, सिंपल सी बात है, न्यूमोटैक्सिक सेंटर होता है पॉन्स में, ठीक है, रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर होता है मेडुला में, ठीक है। न्यूमो पी फॉर पॉन्स, ठीक है, न्यूमोटैक्सिक सेंटर होता है पॉन्स में और जो है वो रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर होता है मेडुला में, याद रखना है आपको के ये पूरा एनसीईआरटी का पैराग्राफ अच्छे से पढ़ा हुआ होना चाहिए, भूलना नहीं बेटा। थोड़ी थोड़ी बातें लिखी है इसमें, पर ये बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है, तो फटाफट जिन बच्चों से नहीं बना ये क्वेश्चन, प्लीज एनसीईआरटी के इस पैराग्राफ को ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ठीक, कि न्यूमोटैक्सिक सेंटर कहां होता है बेटा, ये रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर कहां होता है, ये होता है मेडुला में होता है बेटा, ठीक है। न्यूमोटैक्सिक सेंटर कहां होता है, ये होता है आपका पॉन्स में होता है, ठीक है ना, क्लियर। तो कीमोसेंसिटिव, कीमोरिसेप्टर्स की एक बार पैराग्राफ ध्यान से पढ़ लेना, हालांकि क्लास के अंदर मैंने आपको बहुत डिटेल में पढ़ाया हुआ है, पर आपको अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है, clear. 43, inflammation of bronchi and bronchioles with wheezing sound is no seen in. अभी देखो अब घुमा के पूछ लिया उसी चीज को हमने के, मतलब ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल में इन्फ्लेमेशन है, नीजिंग साउंड है, मतलब उसका डायमीटर कम हो गया, तो हवा जब पास हो रही है तो उसमें से आवाज आ रही है। कहां देखने मिलता है हमको, ये देखने मिलता है हमको कहां, गलती से ऑल आंसर मत लगाना, आंसर इसका है अस्थमा, ठीक है। 44, incidence of emphysema is high in cigarette smokers in such case के एम्फाइसीमा होने की संभावना सिगरेट पीने वालों में अधिक होती है, ऐसे मामलों में क्या होता है, मैंने कहा था आपसे टर्मिनल जो, जो एल्वियोलाई होती है, जो, जो एल्वियोलाई होती है उनकी वॉल परमानेंटली डैमेज कर जाती है, तो एम्फाइसीमा में जो एल्वियोलाई होता है उसका वॉल परमानेंटली डैमेज हो जाता है, तो आंसर इसका होगा बीटा बी, ठीक है। 45, When fat are respiratory substrate, the value of value of RQ will would be, देखो बेटा आरक्यू वैल्यू से हमको ये मालूम चलता है कि कौन सा सबस्ट्रेट रेस्पिरेशन में इस्तेमाल हो रहा है। जब कार्बोहाइड्रेट को यूज करोगे तो आरक्यू वैल्यू आता है 1, प्रोटीन को फैट को यूज करोगे लेस देन 1, जब ऑर्गेनिक एसिड यूज होगा मोर देन 1, ठीक है। तो यदि फैट पूछा उसने तो आंसर आएगा इसका अप्रोक्स 0.7, मतलब एक से कम वैल्यू, ठीक है, clear. 46, reduction in pH of blood will, के ब्लड के पीएच में कमी कब आएगी, मतलब क्या, क्या कमी कब आएगी, क्या पूछा उसने, रक्त के पीएच में कमी से क्या होगा। अब ऑप्शन देखते हैं हम कि reduction in pH of blood will reduce the blood supply to brain, decrease the affinity of haemoglobin with oxygen, reduce. Simple सी बात है, यदि पीएच में, ब्लड के पीएच में कमी आ रही है मतलब कार्बनिक एसिड बन रहा है, मतलब CO2 का वॉल्यूम बढ़ रहा है, मतलब पीएच कम हो रहा है, मतलब हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है, ठीक है। तो आंसर होगा इसका दैट इज दी, यहाँ पे बोहर इफेक्ट काम करेगा, तो हीमोग्लोबिन के लिए ऑक्सीजन की एफिनिटी कम हो जाएगी, क्लियर, ठीक है। हीमोग्लोबिन के लिए ऑक्सीजन की एफिनिटी जो है वो कम हो जाएगी, क्लियर। तो क्या आंसर आया बेटा इसका, देखो देखते हैं आंसर इसका, answer is beta B, right answer के decrease the affinity of haemoglobin with the oxygen, ठीक है। Normal shape of diaphragm, diaphragm का नॉर्मल शेप मतलब रिलैक्स कंडीशन में, नॉर्मल शेप ऑफ डायफ्राम का मतलब है रिलैक्स कंडीशन में डायफ्राम कैसा होता है, डोम शेप होता है। सिंपल सा क्वेश्चन है ये, ठीक है, एकदम लड्डू क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आ गया तो मजा आ जाएगा, ठीक है, पर कट ऑफ कहां जाएगा पता नहीं, ठीक। 48, which of the following prevent collapsing of trachea, कौन सा ट्रेकिया को कोलैप्स होने से, मतलब ट्रेकिया एकदम चिपक नहीं जाता है, पाइप क्लोज नहीं आता है, just because of presence of the C shape, incomplete ring के समान होते हैं, सी शेप होते हैं, that is the cartilage ring, जो कि सी शेप की ऐसी होती है, ठीक है ना, ठीक है ना। ट्रैकियल, इनको हम क्या बोलते हैं, ट्रैकियल रिंग्स बोलते हैं इनको हम। 49, left shift of oxyhaemoglobin curve is notice under के, यानी ऑक्सी हीमोग्लोबिन कर्व का जो लेफ्ट शिफ्ट कब देखा जाएगा बताइए। मैंने आपको बताया था के, मैंने कहा था कि ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन कर्व है, इसका राइट, और ये राइट शिफ्ट है और ये इसका लेफ्ट शिफ्ट है, ठीक है। राइट शिफ्ट कब होता है, जब जब CO2 का पार्शियल प्रेशर बढ़ जाए, पीएच घट जाए, हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाए, टेम्परेचर बढ़ जाए, तो शिफ्ट होता है राइट। लेफ्ट अपोजिट कंडीशन है कि पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 का जो है वो कम हो, पीएच वैल्यू अधिक हो, हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन कम हो, टेम्परेचर कम हो, तो शिफ्ट लेफ्ट होगा यहाँ पे, ठीक है। तो क्या बोलेंगे आप, लो पीएच वाले आंसर कैंसिल है, low temperature and high pH, ठीक है।
लो टेम्परेचर हाई पीएच ये सही है, ठीक है, लो पीएच गलत है, ठीक है। तो लेफ्ट, लेफ्ट शिफ्ट हो रहा है मतलब आंसर आना चाहिए इसका B, B should be answer, क्योंकि लेफ्ट शिफ्ट हो रहा है, ठीक है, ठीक है। नॉर्मल में हमने शिफ्टिंग बोल रहे हैं, मतलब कंडीशन को थोड़ा चेंज किया हमने, तो आंसर इसका होगा बीटा बी, ठीक है। तो normal temperature normal pH answer नहीं होगा बेटा, क्योंकि नॉर्मल कंडीशन तो स्टेट तो फिक्स कंडीशन हो गई, ठीक है। तो मतलब यदि शिफ्ट, शिफ्ट नॉर्मल से, नॉर्मल से शिफ्ट यदि लेफ्ट की ओर हो रहा है तो कंडीशन क्या होगा, low temperature and high pH, ठीक है। 50 लास्ट क्वेश्चन आज का, 50 मिनट 50 क्वेश्चन कर रहे हैं हम लोग इस समय, ठीक है। हमारा स्ट्राइक रेट अधिक है यहाँ, ठीक है। Oxygen binding to haemoglobin is, के अरे हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन का बाइंडिंग किस का, अब देखो ऑप्शन देखते हैं, directly proportional to CO2 concentration, directly proportional to the CO concentration, inversely proportional to the CO2। भाई सिंपल से अभी पढ़ा Bohr effect and Haldane effect के, CO2 अधिक होगा तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को छोड़ देगा, डिसोसिएट कर जाएगा, CO2 कम होगा जोड़ लेगा, मतलब it is inversely proportional to the CO2 concentration. Answer आ गया इसका सी, ठीक है। 50 क्वेश्चन किए हमने 50 मिनट में, 51, एक आध दो मिनट बाद भी तो किया यार हमने आपसे, ठीक है। तो इन क्वेश्चन में से आप बताना सही सही नंबर बताना कि कितने आपने सही किए। और आपको बता दूं मैं आपको कि बेटा पेपर जो होता है ना, जब एग्जाम में पेपर बनाता है तो उसको सारे चैप्टर, इलेवंथ के पूरे चैप्टर, ट्वेल्थ के पूरे चैप्टर, सभी चैप्टर के क्वेश्चंस को लेने होते हैं। अब वो सभी चैप्टर से कठिन कठिन क्वेश्चन नहीं लेता वो आपसे, मोस्ट ऑफ द 90% पेपर जो है वो ऐसा ही होता है, 10% में फर्क आना शुरू होता है, वो भी धीमे धीमे, कि आपने ठीक से नहीं पढ़ा, गलती कर बैठे आप, तो वो ऐसा होता है, ठीक है। इसलिए प्लीज बड़े ध्यान से पढ़िए आप। चलो मिलते हैं अगली क्लास में बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन में, ठीक है। तो फिर एक बार रिपीट करते जाने के पहले पहले क्या, ना जीत में ना हार में, यकीन मेरा सिर्फ प्रहार में, ठीक है कमांडोज, बाय बाय।